फाइनली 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 दोस्तों, जिस सभी का हमको इंतज़ार था, हम फाइनली वही वीडियो लेके आ चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, मैंने कल बोला था कि मैं इसका वीडियो लेके आने वाला हूँ। फाइनली हम लोग लेके आ चुके हैं यहाँ पर Arrow O S official Android 11 based. जी हाँ दोस्तों, ये Android 11 based Poco M2 Pro के लिए ऑफिशियल रोम है। साथ ही में ये जितने भी हमारे miatoll के अंदर डिवाइस आते हैं, यानी यहाँ पर हमारा Redmi Note 9, Redmi Note 9s, Redmi Note 9 Pro, sorry Redmi Note 9 नहीं है, सॉरी, ठीक है, Redmi Note 9 Pro, Redmi Note 9 Pro Max, पता नहीं और कौन कौन से हैं, एन नाइन एस, जिसके अंदर भी ये सब कुछ सपोर्ट करता है। मैं सारे डिवाइसेस के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा और जाके सिंगल रोम है, सभी के लिए एक ही सिंगल रोम है और सारे डिवाइस के लिए आप इसी रोम को इस्तेमाल कर सकते हो, क्योंकि सभी सेवन सेवन ट्वेंटी जी पे बेस्ड है और सभी के अंदर सेम आपको डिस्प्ले साइज वगैरह देखने को मिल जाता है। तो एक यूनिवर्सल नाम इनको दिया गया है miatoll, ठीक है। ये डाउट आपका यहाँ पर क्लियर हो जाता है। आज हम बात करने वाले हैं दोस्तों Android 11 based arrow O S की अपने इसी Poco M2 Pro के लिए। फिलहाल मैं Poco M2 Pro के अंदर यूज़ कर रहा हूँ। बात करें यहाँ पर इसके अंदर जो सिक्योरिटी पैचेस हमको देखने को मिलते हैं वो मिलते हैं यहाँ पर पाँच अक्टूबर के। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर बात करें कुछ फर्स्ट लुक आपको कुछ इस तरीके के देखने को मिलता है, जैसे कि मैंने अपने कैमरा वाले वीडियो में भी बनाया था। अगर आपको gcam चाहिए यार अपना इसी डिवाइस के लिए M2 Pro के लिए, अगर आपको एक gcam चाहिए तो gcam का मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक देखने को मिल जाएगा। उसी वीडियो के अंदर मैंने इसकी भी बात करी थी। तो अगर हम बैटरी बैकअप की बात करें तो काफ़ी ठीक ठाक यहाँ पर देखने को मिल जाता है, काफ़ी कमाल का। अभी चार छत्तीस हो चुके हैं, मतलब चार घंटे छत्तीस मिनट इसको यूज़ कर चुके हैं, लेकिन सेवेंटी थ्री परसेंट अभी भी बैटरी यहाँ पर देखने को मिल गई। हालांकि मैंने कुछ ज़्यादा यूज़ नहीं किया, सिर्फ कॉलिंग वगैरह के लिए यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ मैं इसको फिलहाल। और यहाँ पर थोड़ी बहुत टेस्टिंग जो भी करनी थी सारी कर चुका हूँ। इसके अलावा थोड़ा बहुत यूट्यूब जो चलाना वो इसी के अंदर चलाया गया है। चलते हैं हमारे सारी चीज़ों की बात करते हैं, एक एक करके यहाँ पर सारी चीज़ों की बात करूँगा। यहाँ पर लेटेस्ट आपको एनिमेशन देखने को मिल जाते हैं। अगर मैं बात करूँ स्मूथनेस की तो काफ़ी कमाल के हमको देखने को मिल जाती है, जैसे कि आप लोग देख ही सकते हैं यहाँ पर काफ़ी कमाल की स्मूथनेस का यहाँ पर हमको जायज़ा मिल जाता है दोस्तों, जैसे कि आप देख ही सकते हो। साथ ही मैं पिक्सल कैम के ऊपर वीडियो बना चुका हूँ, जिसमें मैंने आपको बताया कि नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक देखने को मिल जाएगा। कैमरे की बात करें तो इसके अंदर स्टॉकली कुछ इस तरीके के कैमरे देखने को मिलता है, जो कि हमारे किसी भी काम का नहीं है, इसलिए मैंने इसके अंदर पिक्सल कैम डाला हुआ है। बाकी गिग बेंच स्कोर के बारे में बात करेंगे और यहाँ पर मैं आपको एक खास बात इसकी और बता दूं, इसके अंदर आपको डॉल्बी ऑडियो देखने को मिल जाता है बाय डिफ़ॉल्ट, जो कि काफ़ी अच्छे से काम कर रहा है विदाउट एनी इशू। आप इसको भी यहाँ पर यूज़ कर सकते हो दोस्तों। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ हो जाती है, इसके अंदर देखने को एक यहाँ पर मिल जाती है। प्लस ये Android 11 के साथ आता है, तो ये भी तो एक और बहुत ही बढ़िया चीज़ है। इसके अलावा अगर मैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग की बात करूँ Android 11 का एक और फीचर, तो स्क्रीन रिकॉर्डिंग के अंदर आप जो यहाँ पर बोथ यानी डिवाइस का माइक और माइक्रोफोन दोनों एक साथ यूज़ कर पाएंगे, यानी आपकी इंटरनल साउंड और माइक की जो साउंड आएगी दोनों को आप एक साथ रिकॉर्ड कर पाएंगे। ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन इसके अंदर आपको देखने को मिल जाता है। कैंसिल करता हूँ यहाँ पर, इसके अंदर मेरे को एक ही इशू देखने को मिले, जब मैंने यहाँ पर जो है फ्लैश किया रोम को तो मुझे सब कुछ डेटा अपना डिलीट करना पड़ा था।
चलिए वो मैं आपको बाद में बताता हूँ कि क्या कुछ करना होगा रोम फ्लैश करने के लिए। फिलहाल अभी आगे चलते हैं इस वीडियो के अंदर और मैं आपको दिखाना चाहूँगा ये सारी चीज़ आपको इनबिल्ट देखने को मिल जाती है। यहाँ पर कोई जी ऐप्स वगैरह फ्लैश करने की आपको ज़रूरत यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं पड़ती है दोस्तों, जी ऐप्स इंक्लूडेड है इसके अंदर। साथ ही में चलते हैं यहाँ पर नेक्स्ट चीज़ की बात करते हैं तो यहाँ पर नेटवर्क एंड सेटिंग के अंदर आपको कुछ इस तरीके का लुक देखने को मिल जाता है, जो कि जैसे कि पहले से ही है वैसे ही है, बिल्कुल ऐसा कोई अलग वाला नहीं देखने को मिलता। यहाँ पर अगर आइकन की बात करूँ तो आपको थोड़े से डिफरेंट यहाँ पर देखने को मिल रहे होंगे आइकन टाइप, तो ये काफ़ी अच्छी बात हो जाती है। काफ़ी डिफरेंट आइकन्स आपको यहाँ पर देखने को मिलते हैं, काफ़ी कलरफुल और अच्छे लग रहे हैं देखने को मिल रहे हैं। बाकी यहाँ पर जो लॉन्चर है वो यहाँ पर डिफ़ॉल्ट लॉन्चर हमको देखने को मिलता है, ऐसा कोई बहुत कस्टमाइजेशन के साथ नहीं आता है, ठीक है। तो ये एक बात हो जाती है। यहाँ पर मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ कि कौन सा वाला इसके अंदर आपको ये क्विक सेटअप वाला जो आता है वही इसके अंदर क्विक स्टेप वाला लॉन्चर वही इसके अंदर देखने को मिलता है, Android 11 बेस्ड। चलते हैं बाकी चीज़ों की बात करें तो बैक करता हूँ, यहाँ पर बैक क्यों नहीं हो रहा, ठीक है। यहाँ पर इसके अंदर चलते हैं और यहाँ पर बात करते हैं बाकी चीज़ों की। तो यहाँ पर कुछ ऑप्टम जो छोटी मोटी जो चीज़ें होती है वही देखने को मिलती है, बहुत कुछ यहाँ पर ज़्यादा देखने को नहीं मिलता आपको, बहुत कुछ आप कस्टमाइज़ नहीं कर सकते क्योंकि अभी अभी बीटा स्टेज में ही है, थोड़ी बहुत आप कह सकते हो, बट हल्की फुल्की कस्टमाइजेशन आप यहाँ पर ज़रूर कर पाओगे। चलते हैं यहाँ पर बात करते हैं सारी चीज़ों की। तो यहाँ पर बैटरी की ऑलरेडी मैं बात कर चुका हूँ। चलते हैं यहाँ पर डिस्प्ले की तरफ और डिस्प्ले के अंदर आपको यहाँ पर डार्क मोड देखने को मिल जाता है, जैसे आप देख सकते हो डार्क मोड यहाँ पर प्योर आपको देखने को मिल जाता है, प्योर ब्लैक आपको देखने को मिल जाता है, ये काफ़ी अच्छा हो जाता है यहाँ पर। इसके अंदर पहला यहाँ पर कलर बक यहाँ पर आपको देख बकेट देख सकते हो आप, अलग अलग तरीके की कर सकते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर अगर मैं ये वाला डार्क करूँ तो आपको जिस तरीके का भी डार्क चाहिए, जो आपको यहाँ पर पसंद हो उसी डार्क को आप यहाँ पर यूज़ कर पाएंगे। तो ये शेड्यूल करने के लिए भी आपको इसके अंदर ऑप्शन देखने को मिलता है। स्टाइल एंड वॉलपेपर का यहाँ पर आपको डायरेक्टली ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जहाँ पर आप कस्टमाइज़ कर सकते हो अपने हिसाब से हिसाब से क्लॉक को, यहाँ पर ग्रिड को, यहाँ पर स्टाइल को किस तरीके का आपको चाहिए। कस्टमाइज़ में आपको बहुत सारे फॉन्ट्स अगेन यहाँ पर बहुत ज़्यादा नहीं है लेकिन थोड़े से देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको आइकन्स भी काफ़ी सारे देखने को मिल जाएंगे, कलर यहाँ पर आपको बहुत सारे मिल जाएंगे और यहाँ पर आइकन शेप भी आपको कुछ कुछ देखने को मिल जाती है। तो ये कुछ यहाँ पर चीज़ें हैं जो आप यहाँ पर कस्टमाइज़ कर सकते हो। इसके अलावा आपको वॉलपेपर भी यहाँ पर बहुत ज़्यादा देखने को नहीं मिलते हैं। और यहाँ पर अगर आप ये चीज़ नोटिस करेंगे तो आप काफ़ी अच्छे से इसको यहाँ पर देख पा रहे हैं। एक चीज़ है यहाँ पर काफ़ी अच्छे से आप कस्टमाइज़ कर सकते हो इसको, ये अच्छी चीज़ हमको देखने को मिल रही है इसके अंदर। चलते हैं नेक्स्ट चीज़ की बात करते हैं। यहाँ पर स्क्रीन लॉक वगैरह आपको देखने को, लॉक स्क्रीन वगैरह आपको देखने को मिल जाएगी, जहाँ पर आप थोड़ी बहुत जो इसकी कस्टमाइजेशन कर सकते हो लॉक स्क्रीन की। तो यहाँ पर ये कस्टमाइजेशन आपको ज़रूर देखने को मिल जाती है। बाकी यहाँ पर फॉन्ट की बात करें, डीपीआई की बात करें, यहाँ पर चेंज कर पाओगे। स्टेटस बार आइटम को यहाँ पर ऑन ऑफ जिसको भी रखना है यहाँ पर, यानी जो सिस्टम यूआई कस्टमाइजर होता है वो इसके अंदर आपको इनवर्ट देखने को मिल जाएगा। तो ये थी कुछ चीज़ें यहाँ पर डिस्प्ले के अंदर। चलते हैं यहाँ पर साउंड की बात करते हो तो साउंड के अंदर भी आपको यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें देखने को मिलती है, जहाँ पर आपको बाय डिफॉल्ट जो है यहाँ पर साउंड लगी हुई देखने को मिल जा रही है। चलते हैं और भी चीज़ों की बात करते हैं यहाँ पर नीचे की तरफ। तो नीचे की तरफ आपको यहाँ पर साउंड, स्टोरेज और प्राइवेसी, लोकेशन, सिक्योरिटी के अंदर चलते हैं एक बारी। सिक्योरिटी के अंदर हमको यहाँ पर फिंगरप्रिंट देखने को मिल जाता है और यहाँ पर आपको कोई भी अलग से चीज़ देखने को मिलती है। वोल्टी यहाँ पर परफेक्टली काम कर रहा है विदाउट एनी इशू, यहाँ पर वोल्टी काम कर रहा है। एयरटेल के साथ हूँ फिलहाल, जियो का भी यहाँ पर परफेक्टली काम कर रहा है, ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो यहाँ पर देख सकते हो आप, यहाँ पर ये अगर फिंगरप्रिंट की बात करें तो यहाँ पर आप देख पर पा रहे होंगे कितना फास्ट है।
तो ये एक चीज़ हो जाती है यहाँ पर फिंगरप्रिंट। बाकी एंड्रॉयड नाइन टेन के जेस्टर्स तो यहाँ पर आपको देखने को मिल रहे हैं, इलेवन में थोड़े और ऑप्टिमाइज भी हो जाते हैं यहाँ पर जेस्टर्स। उसके अलावा आप बाकी सारी चीज़ें यहाँ पर देख सकते हो, आपको कोई बहुत ज़्यादा बिगर चेंज यहाँ पर देखने को नहीं मिलता। बटन का यहाँ पर आपको एक छोटा सा ऑप्शन देखने को मिलता है, जहाँ पर आप बटन की मदद से यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस को लगा सकते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पर लगाया हुआ है। तो आप इसको कस्टमाइज़ कर सकते हो, यहाँ पर कितना करना है, कितने रो होने चाहिए, कितने कॉलम होने चाहिए, तीन करने हैं तीन कर लो भाई साहब, चार करने चार कर लो, चार पाँच बहुत हैं, यहाँ पर चार कर सकते हो आप लोग, चार तक रखेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। और यहाँ पर बाकी ऑप्शंस के लिए आपको ये वाला ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो ये यहाँ पर देखने को मिल जाती है कुछ पावर सेटिंग्स, पावर मेन्यू की सेटिंग्स को आप कस्टमाइज़ कर सकते हो। इसके अलावा यहाँ पर आपको एक ये जेस्टर्स का भी ऑप्शन देखने को मिलता है, जो कि हमको हर डिवाइस में देखने को मिलता है। यहाँ पर आप एंड्रॉइड टेन के जेस्टर्स वगैरह यूज़ कर पाते हैं काफ़ी ईजिली। चलते हैं यहाँ पर नेक्स्ट चीज़ की बात करते हैं, तो यहाँ पर Xiaomi पार्ट्स करके एक आपको अलग से ऑप्शन देखने को मिलता है, जहाँ पर Xiaomi की कुछ चीज़ें देखने को मिल जाती है। जैसे कि जिसमें सबसे पहले आता है आपका मी साउंड इन्हेंसर, जिसके अंदर आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हो काफ़ी। ये आपको मी साउंड के अंदर देखने को मिलता है, जो साउंड वाला उनकी सेटिंग्स होती है उसके अंदर देखने को मिलता है, लेकिन आपको इसमें यहाँ पर देखने को मिल जाता है। यहाँ पर इनेबल टर्बो बूस्ट, यहाँ पर जैसे ही आप टच करेंगे अपनी डिस्प्ले को, तो ताकि कोई भी एनिमेशन लैग आपको देखने को ना मिले, तो यहाँ पर जो सीपीयू को बूस्ट कर देगा जैसे आप अपनी टच को यूज़ करते हो। इसके अलावा आपको यहाँ पर एफ पी एस ओवरले देखने को मिल जाता है, कितने एफ पी एस में जो है क्या चल रहा है, तो बाय डिफ़ॉल्ट इसके अंदर देखने को मिलता है। देखिए अगर मैं जल्दी जल्दी करता हूँ तो यहाँ पर सिक्सटी एफ पी एस तक जा रहा है, ये फिफ्टी नाइन एक्चुअली जा रहा है, फिफ्टी नाइन पॉइंट फाइव तो मैक्स इसका है, और इसके बाद सिक्सटी एफ पी एस तो है ही इसके अंदर, वो कहने वाली बात है नहीं। Xiaomi यहाँ पर डोज देखने को मिल जाता है, यहाँ पर पिकअप, हैंड वेव और पॉकेट सेंसर यहाँ पर आपको देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर एम्बिएंट डिस्प्ले का भी आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हो। यहाँ पर क्लियर स्पीकर का भी एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जो Xiaomi के डिवाइस में आजकल आजकल देखने को मिल रहा है, जिससे कि आप यहाँ पर एक इस तरीके से ये एक साउंड क्रिएट होती है और इससे जितनी भी डर्ट होती है वो सारी बाहर आ जाती है। इसके अलावा दोस्तों और कुछ ऑप्शन की बात करें तो यहाँ पर परमिशन परमिसिव मोड आप ऑन या ऑफ करके रख सकते हैं, तो ये एक चीज़ देखने को मिल जाती है। इसके अलावा यहाँ पर ये क्रैश हो रहा है एक्चुअली, तो ये शायद यहाँ पर सेटिंग अभी ढंग से काम नहीं कर रही है। इसके अलावा चलते हैं यहाँ पर नीचे की तरफ, तो आपको यहाँ पर यहाँ पर प्रीसेट एक्सेस रिबूट का कुछ मतलब अगर आप मान लीजिए कुछ भी यहाँ पर गड़बड़ हो जाती है तो यहाँ पर ये रीसेट कर देगा हर रिबूट के बाद। यहाँ पर एक ऑप्शन यहाँ पर ये देखने को मिलता है। और यूएसबी से यहाँ पर यहाँ पर जो है थ्री पॉइंट ज़ीरो पोर्ट वाला चार्ज को भी ऑन करके रख सकते हैं, जहाँ पर आपको नाइन हंड्रेड एम ए तक यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, एम तक देखने को मिल जाएगा पावर बूस्ट बाय कंप्यूटर से। तो ये कुछ यहाँ पे चीज़ देखने को मिलती है आपको। बात करें और चीज़ों की तो और नीचे की तरफ तो ऐसा कुछ खास है नहीं, फिर मैं एक बार दिखा देता हूँ आपको। यहाँ पर कुछ देखने को मिलता है, यहाँ पर देखने को मिल जाता है। ये ऑफिशियल रोम है तो शायद आपको अपडेट डायरेक्टली यहीं से ही देखने को मिल जाएंगे। ये काफ़ी अच्छी बात हो जाती है दोस्तों इसके अंदर। चलते हैं, इंस्टॉलेशन बहुत ही ज़्यादा ईजी है। सबसे पहले आपको अपनी T W R P, sorry T W R P नहीं, यहाँ पर पिच ब्लैक रिकवरी जो है उसके अंदर बूट करना है। शायद T W R P Android eleven के लिए शायद टी डब्ल्यू आर पी का यूज़ करना है आपको। तो टी डब्ल्यू आर पी का नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, फ्लैशिंग करना बहुत ज़्यादा ईजी है, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा वीडियो का, उसमें से जाके फ्लैश कर लेना। तो देख सकते हैं रिकवरी फ्लैश करने के बाद आपको ये वाली रूम फ्लैश करनी है, जो मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। इसके अंदर तो होगी नहीं फिलहाल, लेकिन मैं आपको ज़रूर से दिखा दूंगा।
तो देख सकते हैं यहाँ पर पिच ब्लैक रिकवरी है, तो पिच ब्लैक रिकवरी से भी जो है आप फ्लैश कर सकते हो। जैसे कि मैंने जो लास्ट रिकवरी यहाँ पर की हुई थी वही मैं आपको बता रहा हूँ। तो इंस्टॉल कर सकते हैं आपको, काफ़ी ईजिली रहेगा। फिलहाल जो है इसके अंदर डिक्रिप्ट आपको देखने को नहीं मिलता है कुछ भी Android 11 के अंदर। ये एक बग यहाँ पर आपको ज़रूर देखने को मिलता है, आप टी डब्ल्यू आर पी के अंदर कुछ यूज़ नहीं कर पाते हो। यहाँ पर ये चीज़ें देखने को मिल जाती है। बाकी यहाँ पर डाटा फॉर्मेट वगैरह काफ़ी इजीली आप कर पाओगे। पिच ब्लैक रिकवरी को आपको इंस्टॉल करना मैं ऑलरेडी सिखा चुका हूँ। उसको इंस्टॉल करने के बाद आप सिंपली इस रोम को यहाँ पर इंस्टॉल पर जाके फ्लैश कर सकते हैं, दैट्स इट. उसके बाद आपको अपना डेटा जो है वाइप करना है, यहाँ पर फॉर्मेट डेटा के अंदर जाना है, येस टाइप करना है, ओके कर देना है, आपका सारी डेटा वाइप हो जाएगा यहाँ पर। उसके बाद जो है आपको सिंपली जो है रिबूट कर लेना है सिस्टम के अंदर। तो यहाँ पर सिस्टम के अंदर भाई साहब रिबूट इस तरीके से कर लेना है। आई होप आपको वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा, एंजॉयबल लगा होगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को जरूर से लाइक कर लो, कमेंट करके जरूर बताना वीडियो कैसा लगा। मैं मिलता हूँ आपसे एक और फ्रेश वीडियो में। क्या हुआ दोस्तों, कुछ भूल ही गया क्या मैं? जी हाँ दोस्तों, मैं कुछ भूल ही गया हूँ। मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर इसके जो है गीक बेंच स्कोर और यहाँ पर बूटिंग एनिमेशन। तो देख सकते हैं यहाँ पर बूटिंग एनिमेशन कुछ इस तरीके का है। यहाँ पर ये भर जाएगा पूरा जैसे ही ऑन होगा डिवाइस। तो देखिएगा यहाँ पर जैसे ही आप चेकआउट कर ही सकते हो। थोड़ा सा और यहाँ पर देखते हैं, और ठीक है यहाँ पर हो गया। उसके बाद आपको यहाँ पर अपना पासवर्ड डालना है और अब यहाँ पर आती है घड़ी गीक बेंच स्कोर की। गीक बेंच स्कोर जो है काफ़ी अच्छे देखने को मिले, इतना भी बहुत ज़्यादा बूस्ट नहीं है, नियर टू स्टॉक आपको यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हो सिंगल कोर यहाँ पर 548 और यहाँ पर मल्टी कोर आपको 15919 देखने को मिल जाते हैं। ठीक है, इसी के साथ यहाँ पर बात करें नीचे की तो यहाँ पर आपको single core, C P U, inter gear score और फ्लोटिंग, पता नहीं मेरी इंग्लिश बड़ी ख़राब है यार, स्टेबल वगैरह आप सारी चीज़ें चेक कर सकते हैं अपने हिसाब से। मल्टी कोर के अंदर क्या है कितना है ये भी आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं। तो अब हम फिर से बोल सकते हैं दोस्तों, आई होप आपको ये वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ यहाँ पर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को अगर जरूर से लाइक कर लेना, कमेंट करके जरूर बताना वीडियो कैसा लगा। मैं मिलता हूँ आपसे एक और फ्रेश वीडियो में। बाय।